नमस्कार, सिटी पोस्ट में आपका स्वागत है। मैं स्नेहा भारती आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। रुपेश सिंह हत्याकांड में बड़ा खुलासा किया गया है पटना पुलिस के द्वारा। जी हां, इंडिगो के स्टेशन मैनेजर रुपेश कुमार सिंह के हत्या के पीछे रोड रेज का मामला बताया जा रहा है। ये बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। पटना के एस एस पी उपेंद्र शर्मा ने बताया कि रोड रेज के विवाद में इस हत्याकांड को अंजाम दिया गया है। हैरानी की बात है कि जिस शख्स ने इस घटना को अंजाम दिया है उसने जीवन में पहली बार गोली चलाई है। पटना एस एस पी ऑफिस में press conference के दौरान अपराधी ऋतुराज ने बताया कि वो अपने पास एक साल से हथियार रखता था। उसने जिंदगी में पहली बार गोली चलाई है। जब उसने रुपेश के ऊपर अंधाधुंध गोलियां बरसाई तो उसने देखा भी नहीं कि कितनी गोली चली है उसके बंदूक से। मीडिया कर्मियों के सवाल का जवाब देते हुए आरोपी ऋतुराज ने बताया कि उसके साथ तीन अन्य साथी भी थे जो इस हत्याकांड में शामिल है। तो ऋतुराज जो कि आरोपी है रुपेश हत्याकांड में, वो क्या कुछ कह रहा है वो सुनिए आप।
एयरपोर्ट पे हुआ क्या था जिस दिन पहला दिन आपका एक्सीडेंट हुआ था, क्या हुआ था एग्जैक्टली?
सर वो हमको धक्का लगते लगते बचा था।
चुप चुप, हाँ दोबारा बोलो।
वो धक्का लगते लगते बचा था।
धक्का लगा था कि नहीं?
नहीं।
धक्का लगते लगते बचा था।
हाँ।
तो फिर क्यों, क्या हो गया था, क्यों इतना गुस्सा था आपको?
सर वो मारने लगा हमको।
क्या बोल रहा था?
बस उतर के मारने लगा। हम रिक्वेस्ट कर रहे कि छोड़ दीजिए छोड़ दीजिए, फिर भी मारने लगा तो गुस्से में आ गया।
तो फिर आप में गुस्सा क्यों आया, मतलब क्या कारण हुआ अचानक?
सर बस ऐसे ही गुस्सा आ गया।
तो तुम प्लान कर लिया मारने का उसके बाद?
आप तो चोरी का गाड़ी लेके हमेशा भागते हो, तो हमेशा ऐसे ही एक्सीडेंट वाला स्थिति आता होगा, तो हमेशा मारने का सोचते थे क्या लोग?
तो आपने कैसे उनका पीछा किया, कहाँ कहाँ किया, कितनी बार अटेम्प्ट किया आपने मारने का?
तीन चार बार।
आ,
कैसे?
तो मंदिर के पास से खड़ा एक बार देखे, उसके बाद घर के।
आप पहचान गए थे उसको उतने देर में ही?
हाँ, गाड़ी से।
जानते थे कि वो इंडिगो में मैनेजर है?
नहीं।
वो ड्रेस पहनते थे हमेशा इंडिगो का। आप तो पढ़े लिखे हो, बाहर से ज्योग्राफी ऑनर्स किए हो।
जी नहीं।
हाँ, इंडिगो का बैच रहता है वो तो कोई भी देख के दूर से पता चल जाता है, कैसे नहीं पहचान रहे थे?
नहीं जानते। नहीं पहचान।
गाड़ी का नंबर याद था आपको?
आपको ये तो पता होगा कोई बड़ा आदमी है, कुछ तो जानकारी आपने हासिल की होगी।
तुम किसके साथ था उस समय जिस समय एक्सीडेंट हुआ था?
गा, गाड़ी का नंबर याद था आपको?
अकेले।
गाड़ी का नंबर याद था?
नहीं।
तुम किसके साथ था उस समय?
अच्छा, गोली किसने मारी?
एस एस पी सर आपने बोला गाड़ी का नंबर इनको याद था, ये बोल रहे हैं नहीं याद था, तो ये तो बोल रहा है कि नहीं है।
देखिए आप पूछिए, आप पूछिए, बताएगा वो। देखिए आप एक होता है ना कि आप लोग जो हिफाजत कभी ये पूछेंगे, कभी एक एक एक, एक, एक क्रोनोलॉजी से पूछिए उससे।
हाँ, चार बार।
नाम मत तुम, तुम्हारे साथ कोई साथी था उसका नाम तो जानते हो तो
गाड़ी का नंबर आपको याद था भैया?
हाँ, नब्बे नब्बे
बता दो, बता दो ना।
हाँ, अभी आपने बोला नहीं याद था।
नब्बे नब्बे। अरे कुछ समझ में नहीं आ रहा, कभी इधर से कभी उधर से।
गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ था सर?
नहीं, एक्सीडेंट होता तो
आपने बोला कि आपने परिवार से पुष्टि की कि गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ था।
ये बोल रहे हैं गाड़ी का एक्सीडेंट नहीं हुआ था।
आपको मैंने बताई दो बात था। परिवार का वर्जन है कि गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ था, डैमेज हुआ था। इनका वर्जन है कि जब ये एक्सीडेंट हुआ था तो ये मरते मरते बचे थे। Everything a person says is not always correct.
अभी कह रहे हैं सर कि एक्सीडेंट नहीं हुआ था।
See, I am not coinciding two points. परिवार का वर्जन अपना हो सकता है, मैं आपको इन्वेस्टिगेशन बता रहा हूं, अपराधी का अपना कन्फेशन बता रहा हूं। अपराधी आपके सामने, आप पूछ सकते हैं।
तुम्हारे गाड़ी से और रुपेश की गाड़ी से टक्कर हुआ था कि नहीं? तो फिर कैसे मरते मरते बच गए थे?
उनकी गाड़ी स्पीड में थी सर।
और आप?
बस मरते मरते बच गए।
गाड़ी में और कोई था? अकेले थे? अकेले थे?
एक्सीडेंट हुआ नहीं, कैसे मरते मरते
बाद क्या किया आप? करने क्या गए थे वहाँ पर?
सर हम गाड़ी टर्न कर रहे थे।
कुछ करने गए होंगे ना, गाड़ी टर्न कर रहे थे।
घर तक कैसे पहुँचे थे? पीछा किए थे?
हाँ।
किस दिन किस दिन पीछा किया था?
किस बात का गुस्सा था?
सर हमको मारे बिना मतलब का इस बात का गुस्सा था।
तो गोली मार दी, मारे थे इसलिए।
सर गलती हो गई।
नहीं, आप आप क्या वो गाड़ी रोके थे और आपकी गाड़ी रुकी थी? कैसे हुआ था घटना बता दीजिए।
किसी के कहने
ऋतुराज, घटना बताइए क्या हुआ था? ऋतुराज बताइए घटना क्या हुआ था?
ऋतुराज, कितने लोग थे तुम लोग? कितने लोग थे?
अरे यार तुम्हारा कैसे जाएगा?
कितने दिन से प्लान कर रहे थे इसके लिए?
एक डेढ़ महीने।
हाँ,
एक डेढ़ महीने।
एक डेढ़ महीने से लगातार प्लान कर रहे थे। तो पीछा करते थे डेली?
नहीं।
गोली तुम ही चलाए हो?
हाँ।
ये बताओ कि पहला एक्सीडेंट हुआ था दिवाली के पहले हुआ था, दिवाली के बाद?
और तुम्हारे जो साथ में थे उनके पास भी था पिस्टल? हम देख रहे हैं। ऋतुराज
कितना गोली मारे थे तुम? कितना गोली मारे थे?
अच्छा अच्छा, ये जो आप घटना हुई थी मर, मरते हुए जब बचे थे, तो ये कब की घटना है, याद है कुछ?
दिवाली के पहले या दिवाली के बाद?
नवंबर लास्ट।
नवंबर लास्ट में।
हाँ।
तुम जानते थे किसको गोली मार रहे हो?
नहीं।
कितनी गोली चलाई थी याद है? गिना था?
उतना याद नहीं है, चार पांच गोली चलाए थे सर।
गुस्से में तुम लगातार गोली चलाते गए?
हाँ।
क्या मारने के लिए
और कोई गोली चलाया और, और कोई गोली चलाया था? अकेले चलाया?
अब इतना ध्यान नहीं है सर हमको पीछे से उतना कुछ।
कितने लोग थे आप लोग?
चार लोग।
तो आपको याद नहीं कि आपने अकेले चलाई थी कि और भी लोगों ने चलाया?
हड़बड़ी में हमको पता नहीं चला कि कोई चलाया कि नहीं चलाया, हम चलाए थे।
उन्हें पैसे भी दिए गए थे?
नहीं।
पहली बार गोली चला रहे थे भाई? तो गोली गोली पहली बार चलाए हो?
अच्छा, पहली बार गोली चलाई।
पूछ रहे पूछ रहे पूछ रहे पूछ रहे
तो राज पूरी घटना को एक बार फिर से बता दो क्या हुआ पूरी घटना।
आराम से,
एक मिनट, ऐसे नहीं हो पाएगा, आराम से।
एक आदमी को पूछे ना सारा
जो
आराम से आराम से पूछिएगा तो बताएगा।
जो बात सर बोले हैं, जो बात सर बोले हैं हंड्रेड परसेंट बिल्कुल हूबहू सेम टू सेम है।
अपना बात बताओ तुम,
अपना बताओ तो पूरा कहानी बताओ।
जी बताइए,
पूरा कहानी बताओ कैसे कैसे हुआ।
देखो मैडम कुछ पूछ रही है, मैडम कुछ पूछ रही है।
माइक माइक मत सटाइए मुंह में।
आपको पता था कि मामला सॉर्ट आउट नहीं हुआ है।
रांची से पटना क्यों लौटे?
आने का कारण क्या था?
बस ऐसे ही लौट गए।
पुलिस का दबाव तो नहीं है आपके ऊपर कोई?
नहीं।
पुलिस के दबाव में तो आप ये सब बयान नहीं दे रहे हैं?
नहीं।
पूछने तो पूछना चाहते हैं। बारी बारी से आराम से पूछो।
एक आदमी सवाल कीजिए, एक आदमी सवाल कीजिए,
एक आदमी
पूरा कहानी बताओ, घटना कैसे अंजाम दिए बताओ, शुरू से पूरा कहानी,
शुरू बोलो,
पूरा कहानी बता दो।
घबराओ मत, घबराओ मत, तुम
आराम से पूरी कहानी बताओ।
पीछा किए, वो हमको मिला, उसके घर के पास पीछे पीछे गए और उसका गाड़ी रुका, हम गोली चला दिए।
कितने गोली कितने गोली चलाए हो?
सर अब हड़बड़ी में याद नहीं है, बस चार पांच जो था मतलब।
ये बताओ आखिर इतना बड़ा क्राइम करने का क्यों सोचे, मैंने क्या ऐसा हो गया था उस दिन की तुम?
सर बिना मतलब का हमको मारे, मतलब हम रिक्वेस्ट करते रहे, हमको मारते रहे।
गोली चलाई थी कि नहीं चलाई थी?
सर ध्यान नहीं है उस समय, हड़बड़ी में
गोली चला ध्यान नहीं है,
गोली चला ध्यान नहीं है,
गोली चला नहीं। ये बताओ आप इतने पढ़े लिखे हो, अच्छे फैमिली से हो, आखिर ऐसा क्या था? सड़क पे चलता है तो आदमी का गाड़ी टकराता ही है थोड़ी कोई, और ये तो क्विक रिएक्शन होता है।
सर गलती हो गया हमसे,
गलती हो गया है
अच्छा, आप मोबाइल में अपना अपने आईडी का सिम लगाते थे?
जी।
हाँ आप गाड़ी का नंबर बदलते थे, चोरी की गाड़ियों का, आप अपना आईडी का ही नंबर लगाकर अपना फोन यूज कर रहे थे?
जी। जी।
गोली पहली बार चलाए थे?
जी।
पहली बार और एक बार में
पहले कभी नहीं चलाया? इतना सटीक निशाना कैसे?
छह गोली लगी है, सीने पर लगी है गोलियां। आपने पहली बार गोली चलाई?
हथियार कहाँ से लिए थे?
आर्म्स कहाँ से खरीदे थे?
हथियार कहाँ से खरीदा?
हथियार कहाँ से खरीदा बताओ?
हाँ, आ, एक बहुत पहले का हथियार था सर, पुट बहुत
पहले भी घटना
पहले
नहीं,
किस हथियार से गोली चलाए हो?
पिस्टल से।
पहले लिए थे कि मतलब उसी समय आसपास में?
वही साल भर।
आर्म्स क्यों रखे, मतलब हथियार क्यों रखे थे?
क्यों रखे आखिर, क्या वजह थी?
बस ऐसे ही, मतलब सेफ्टी के लिए, कुछ ऐसा नहीं था कि मेरा मोटिव अपराध करने का नहीं था।
तो, तो आप कभी कोई क्राइम नहीं किए?
पांच गोली मारे हो।
रोड रेज हुआ था उस दिन हथियार था तुम्हारे पास?
नहीं,
उस दिन नहीं था।
आप तो बोल रहे कि आप पहले से रखे रखे हुए थे, रखते थे।
तो सर लेकर थोड़े चौबीस चौबीस घंटा चलते थे।
अच्छा, तो घर पे रखने के लिए था।
ठीक है सर।
तो सुना आपने, ऋतुराज ने खुद अपना गुनाह कबूल किया है। पुलिस के गिरफ्त में एक आरोपी ऋतुराज तो आ गया है, लेकिन तीन आरोपी अभी भी फरार है। रुपेश कुमार सिंह की हत्या का खुलासा हो गया है। पटना पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। एक आरोपी पुलिस के गिरफ्त में आ गया है, तीन अन्य आरोपियों को खोजा जा रहा है, यानी कि पुलिस तलाश कर रही है तीन अन्य आरोपियों की। अगर आपको ये खबर अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो कीजिएगा। धन्यवाद।
Patna का सबसे stylish Essence unisex salon, grand apartment, Fraser road, Dak Bangla road, Patna.